हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं complete React full stack website using Axios. मैं गारंटी दे सकता हूं कि गाइस 99% चांस होगा कि ये जो तरीका मैं आज आपको बताने जा रहा हूं ये आपने कभी देखा ना होगा, ना कभी आपने ये किया होगा। तो ये जो आने वाले अपकमिंग फोर वीडियोस है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें हम कंप्लीट CRUD Operations देखेंगे विथ React प्लस Axios. बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। सो गाइस बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक डायग्राम के थ्रू समझाता हूं एंड धीरे धीरे हम चार वीडियोस में इसको कंप्लीट करेंगे। दिस इज यू गाइस, ये आप हो। आप लेट से आपने सर्च किया अपने ब्राउजर में, let it be your Chrome, Firefox, Microsoft Edge, Opera, जो भी, आपने Thapa Technical dot com search की। तो जब भी आप ये सर्च करते हो तो आप ये क्या कर रहे हो, आप एक एच टी टी पी रिक्वेस्ट कर रहे हो। एंड किसको रिक्वेस्ट करते हो आप? आप सर्वर को। बेसिकली अगर हम कोडिंग की बात करते हैं तो हम हमारे बैक एंड को रिक्वेस्ट करते जो कि डेटाबेस में जाता है। फिर अब वहाँ पे वो सर्च करता है कि जिस चीज़ का आप रिक्वेस्ट कर रहे हो क्या वो अवेलेबल है या नहीं। अगर है तो हमें वो क्या गाइस वापस रिटर्न करता है, एक रेस्पॉन्स। अब मैं आगे बताऊंगा ये सारी चीज़ें, बट एक चीज़ तो आपने नोटिस कर ली कि हम कब रिक्वेस्ट की बात करते हैं एंड then हम हमें कब रेस्पॉन्स मिलता है। ऑब्वियस अगर आप किसी को नॉर्मल कॉल भी करते हो तो अगर सामने से कुछ हाई हेलो आया मतलब उसने हमें रेस्पॉन्स किया। ये तो एक नॉर्मल कॉमन सेंस वाली बात थी, तो यहाँ पे भी सेम हुई है, ठीक है। एंड जब हमें रेस्पॉन्स मिलता है तो बेसिकली वेबसाइट आपको दिखाई देता है जिसमें H T M L, C S S and JavaScript के थ्रू वो बना होता है। ये तो एकदम बेसिक था, बट अब यहाँ पे Axios का क्या काम एंड साथ ही साथ ये HTTP मेथड्स क्या होते हैं एंड कितने टाइप्स के मेथड हमें अवेलेबल हुए, तो आप गाइस यहाँ पे देख लीजिए HTTP मेथड्स। तो बेसिकली मैं अगर आपको बताऊँ तो चार टाइप्स जो एकदम ज़्यादा यूज होता है, जिसमें number one is your post, then guys आप देख सकते हो गेट, पुट या patch and then guys delete. अब ये जो चारों चीज़ें आपको दिखाई दे रही यही है आपके HTTP के मेथड्स। एंड ये क्यों काम आता है वो तो जब हम वन बाय वन अभी वीडियो को कंटिन्यू करेंगे तब पता चल जाएगा, बट एटलीस्ट आपको ये तो पता चल गया कि इस रिक्वेस्ट क्या है, रेस्पॉन्स क्या है और ये जो मेथड है वो कौन कौन से है। तो जब भी हम रिक्वेस्ट करते हैं तो इन चारों में से कुछ एक हम रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं। लेट से मैंने पोस्ट रिक्वेस्ट की सर्वर को, लेट से मैंने GET request की सर्वर को, लेट से मैंने पुट के थ्रू रिक्वेस्ट की सर्वर को, लेट से मैंने डिलीट के थ्रू रिक्वेस्ट की सर्वर को। ये आपको पता चल गया। अब और आगे जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसको मैं और फर्दर आपको लेके जाऊं तो where is this CRUD operation, ये कर्ड, ये जो बेसिकली वर्ड है ये कहाँ से आया and what is the meaning of this curd. ये दही वाला कर्ड तो नहीं है। अब मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना। We have this post. Post मतलब क्या होता है? पोस्ट मतलब ये कि गाइस आप कुछ डेटा है जो सर्वर को भेज रहे हो एंड ये बोल रहे हो कि आप इसको गाइस ऐड कीजिए अपने सर्वर के डेटा में। लेट्स सी, जैसे कोई रजिस्ट्रेशन करता है तो आप उनका डेटा ऐड करते हो, तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्रिएट।
राइट। नया यूजर आया, आप उसका अकाउंट क्रिएट कीजिए। Then we have this get. Get मतलब आ, यार मुझे Source Code दो ना, आप बोलते हो ना, तो आप क्या चाहते हो, गेट करना चाहते हो मेरे Source Code को फ्री में, जो कि मैं प्रोवाइड भी कर रहा हूँ, तो please like share and subscribe कर दीजिएगा। तो गेट मतलब पाना, मतलब रीड है ना। अगर आप सर्वर से कुछ मांग रहे हो तो वो जब आपको देगा तो आप रीड ही करोगे, और तो आप क्या ही करेंगे, कंप्यूटर छू के मैं कुछ कर नहीं सकता, उसको सिर्फ देख सकता हूँ, मतलब रीड। देन पुट, अब ये पुट एंड देन पैच, ठीक है, ये बेसिकली आपके जब आपको कुछ अपडेट करना, फॉर एग्जांपल यूजर रजिस्ट्रेशन करना चाह रहा था, गलती से किसी और का नंबर दे दिया, अब उसको ओटीपी आ नहीं रहा है, अब उसको अपडेट करना अपना मोबाइल नंबर, तो क्या करेगा वो, रिक्वेस्ट ही करेगा ना। अब हमारे बैक एंड में या डेटाबेस में जहाँ पे स्टोर है वहाँ पे चेंज करना है, तो इधर वी यूज़ पुट या तो पैच, पुट या तो पैच, क्या है डिफरेंस मैं बताऊंगा, ठीक है। पुट बेसिकली कंप्लीट आपका पूरा डेटा एक साथ ही हटाता है एंड नया डेटा डालता है पैच में। अब मतलब अगर सौ वर्ड है तो किसी दस बीस को चेंज करना हो तो बेसिकली इस तरीके से काम करता है। डोंट वरी, जब हम प्रैक्टिकल देखेंगे तब समझेगा, अभी तो ऊपर ही जाने वाला है। तो अब बस आप इतना समझ लो, जब हमें अपडेट करना हो तब हम पुट रिक्वेस्ट ये जो मेथड है उसका यूज़ करेंगे। एंड एट दी एंड तो गाइस अब लेट्स से आपने यूजर बेसिकली आपने अपना अकाउंट क्रिएट किया, आपका काम हो गया, मतलब मेरे को नहीं, मतलब मुझे अपना प्राइवेसी चाहिए, मुझे अपना अकाउंट हटाना है, तब आप क्या करते हो, डिलीट करते हो। तो डिलीट तो डिलीट ही है। तो एक चीज़ आपने नोटिस की, post get put and delete, ये तो आपके एक्चुअल HTTP मेथड है, बट इसको अगर हम थोड़ा इन सिंपल टर्म्स में समझते तो एक का काम है क्रिएट करना, दूसरे का काम है रीड करना, तीसरे का काम है अपडेट करना, चौथे का काम है डिलीट करना। सो अगर हम इन चारों का फर्स्ट जो लेटर है उसको अगर हम ले, so this is your C, this is your R, this is your U and this is your D. C R U D, CRUD. तो कर्ड मतलब ही आपका create, read, update and delete. And ये ऑपरेशन करने को ही CRUD Operations बोलते हैं। कहीं ना कहीं ये आपका एक फुल स्टैक के अंदर आ गया, जिसमें आपका आप डिलीट क्रिएट भी कर रहे हो, रीड भी कर रहे हो, अपडेट भी कर रहे हो एंड डिलीट भी कर रहे हो। तो I hope guys at least CRUD operation, HTTP methods उसके साथ जो रिलेटेड है एंड ये रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स हम कब इसका यूज़ करते हैं, ये तो आपका क्लियर हो गया। अब इसमें Axios का क्या काम है वो तो अब हम देखेंगे, लेकिन आई होप ये आपको पता चल गया, क्योंकि इतना आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी था। Alright alright guys, I know आपके मन में बहुत इच्छा हो रही है कि भाई कौन सा प्रोजेक्ट हम बनाने जा रहे हैं, तो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे चल रहा हूँ एंड बूम गाइस, तो ये जो कुछ आपको दिखाई दे रहा है गाइस, यहाँ पे जो भी डेटा मिल रहा है हमें रियल टाइम जो API है जेसन प्लेस होल्डर का, वहाँ से हमें मिल रहा है। ये सब कुछ यहाँ पे पूरा कंप्लीट CRUD Operations हम देखने वाले हैं। मैं आपको बताता हूँ कैसे। सबसे पहले देखो यहाँ पे we have this particular portion ना, मैंने द मोमेंट रिफ्रेश की मुझे डेटा आ गया। तो जो CRUD Operations में एक रिक्वेस्ट था, method that is your get, या रीड, वो तो हो गया, हमें डेटा ऑलरेडी मिल गई यहाँ पे। नाउ दूसरा होता है गाइस क्या आपका पोस्ट करना। पोस्ट मतलब क्या है कि आप अपने एंड से डेटा आप ऐड करना चाहते हो अपने API पे। फॉर एग्जाम्पल कोई यूज़र आए और अपना रजिस्ट्रेशन करके डेटाबेस में ऐड करना चाहता है, तो मैं यहाँ पे देखो क्या करता हूँ, मैं लिख देता हूँ टाइटल में पोस्ट डेटा, ठीक है। मैंने टाइटल लिखा थापा एंड मेरा जो बॉडी है मैंने लिखा पोस्ट डेटा एंड मैं ऐड पे क्लिक कर रहा हूँ। तो with in a few second अगर आप देखोगे, मैं इंस्पेक्ट करता हूँ, मैं अगर नेटवर्क पे चलता हूँ तो अब ऑल राइट, वो तो अभी फ़िलहाल जा चुका है, बट हाँ एटलीस्ट अगर मैं कंपोनेंट में जाता हूँ, फॉर्म पे जाता हूँ, तब आप देखोगे कि गाइस यहाँ पे हमारा इतना सारा डेटा है, ठीक है। एंड अगर मैं अब एकदम बॉटम पे जाऊँगा एंड बूम गाइस सी, ये देखिए, ये देखिए ज़रा 101 ऑटोमेटिक एंड यहाँ पे मुझे मेरा डेटा आ गया। तो कभी आपने ये सोचा था कि जेसन प्लेस होल्डर पे आप अपना खुद का डेटा ऐड कर सकते हो? एंड गाइस जो तरीके से हम इसको ऐड कर रहे हैं वो देखोगे तो आपको और मज़ा आ जाएगा। एंड आपने कभी ये ऐसा भी देखा नहीं होगा कि जहाँ पे आप दो दो इनपुट फील्ड के डेटा को एक साथ आप ऐड कर रहे हो। हर बार आपने टू do देखा होगा जिसमें एक ही फील्ड होता है, लेकिन क्या हो जब दो डेटा हो एंड साथ ही साथ आपका लोकल हम जेसन फाइल नहीं, हम हमारा जो एक्चुअल API का फाइल है उसके साथ खेल रहे हैं, समझ रहे हैं, एक्चुअल API. तो मैंने कहा ना बहुत मज़ा आएगा। तो हमने रीड कर लिया डेटा, हम रीड कर ही रहे, मैंने डेटा ऐड भी करवा दिया, भाई मेरे API में डेटा ऐड करो, ये देखो डेटा ऐड भी हो गया है। अब थर्ड आता है गाइस आपका अपडेट करना। तो हम कैसे अपडेट करते हैं, देखिए मैं यहाँ पे चलता हूँ, लेट्स से ये सेकंड वाला, इस पर मैं एडिट पे क्लिक करूँगा, ध्यान से देखना। अभी ये क्या दिख रहा है आपको, ऐड दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। सो द मोमेंट अगर मैं इसको एडिट पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस सी देखो क्या हुआ, ये जो पर्टिकुलर पार्ट था, ध्यान से देखना आप, ये ठीक है, ये यहाँ पे चला गया एंड अगर मैं आपको बताऊँ तो ये यहाँ पे आ गया। तो टाइटल इधर चला गया, बॉडी यहाँ पे चला गया, जो थोड़ी देर पहले ऐड था वो अब हो गया यहाँ पे एडिट। इट मीन्स कि अब हम इसको अपडेट करना चाहते हैं एंड किसको, सिर्फ हमारा ये जो पर्टिकुलर डेटा है सिर्फ उसको। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कैसे हुआ होगा, राइट, क्योंकि दो दो इनपुट फील्ड है यहाँ पे। तो लेट्स इसको मैं लिख देता हूँ अगेन यहाँ पे थापा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पोस्ट अपडेटेड, ठीक है। एंड द मोमेंट मैं अगर एडिट पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस सी देखा क्या हुआ, ये देखो ध्यान से देखना जरा क्या हो गया। ये पर्टिकुलर पोर्शन देखो सारे एम्प्टी हो गए, जो थोड़ी देर पहले गाइस आपका एडिट था वो फिर से अब ऐड हो गया। इट मीन्स फिर से हम पोस्ट करेंगे ना कि अपडेट करेंगे। एंड देन जो डेटा था वो टाइटल चेंज हो गया, न्यूज़ में जो था वो पोस्ट अपडेटेड आ गया। ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। एंड अब लेट्स से ये वाला जो फर्स्ट वाला है, फर्स्ट नहीं चलो इसी को ही मैं अपडेट, ये जो पर्टिकुलर डेटा है इसको अब हम जो फोर्थ बचा एक, that is your delete. The moment मैं डिलीट पे क्लिक करूंगा वो डिलीट भी हो गया। एंड जो नंबर है वो अभी भी टू है क्योंकि वो ऐसे उसका जगह खाली नहीं है, वो कोई और उसका जगह ले लेता है।
एंड अगर मैं बॉटम पे जाता हूँ, बॉटम पे जो थोड़ी देर पहले मेरा 101 था वो वापस अब ये 100 हो गया है। बट या तो आप देख रहे हो ना गाइस किस तरीके से हमारा ये जो एप्लीकेशन है, द मोमेंट मैं रिफ्रेश करता हूँ सब बैक टू नॉर्मल, क्योंकि ये हमारा खुद का मेरा API तो नहीं है, किसी और का API है, वहाँ पे मैं छेड़खानी नहीं कर सकता। बट फिर भी मैंने आपको दिखाया कि कैसे एक React full stack complete CRUD operation में बताऊंगा यूजिंग Axios, वो भी ऐसा तरीका जो आपने ना देखा हो। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, आप इसको बिल्कुल मिस नहीं कर सकते। ये दिखने में ईजी लग रहा है बट जो तरीके से हम करेंगे गाइस वो तरीका अगर आपको पता चल गया तो फिर आप बहुत easily guys like project create कर सकते हो। तो अब हम चलते हैं हमारे वी एस कोड एडिटर पे, ठीक है। एंड uh, मैंने कल के दिन एक वीडियो बनाया था कंप्लीट Axios, uh, तो उसको भी चेकआउट कर सकते हो। एंड हाँ, एक और चीज़, ये पूरा का पूरा हमारा React uh, जो सीरीज है उसके ऊपर है, वर्जन 19 को लेके मैंने पूरा सीरीज़ बनाया। तो गाइस अगर आप 2025 में भी देख रहे हो ना तो बिल्कुल मत घबराना, क्योंकि वर्जन 19 तो 2024 में आया ही नहीं <laughs> और मैंने बना भी दिया, समझ रहे हो। तो लाइक अगर आप 2025 में देख रहे हो तो this is the best. And जो React राउटर है वर्जन 6.4 वो भी अभी तक आया नहीं है, मैंने उसको लेके बना दिया, ठीक है। बेसिकली उसमें जो जो फंक्शनैलिटी आने वाली थी उसको लेके मैंने पूरा वेबसाइट बनाया, तो इसको भी जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। एंड गाइस अभी PPT में मैंने जो वेबसाइट दिखाया तो वो एक्चुअल वेबसाइट है मेरा अपना Thapa Technical डॉट शॉप। अगर आपको मेरे कंटेंट पसंद आते हैं you know and अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो मैं नहीं कहता खाली आप मुझे कुछ दे दीजिए, उसके बदले मैं भी कुछ देना चाहता हूँ। डेट्स वाई गाइस मेरे पूरे यूट्यूब करियर में आज तक मैंने जितने भी वीडियोस बनाए सारे ए टू जेड सब मैंने सिर्फ ₹249 रुपीज़ के कोड पे रखा हुआ है। सब कुछ आपको मिलेगा, बिलीव नहीं कर सकते आप। एक बार इसको जस्ट चेक कीजिए, ₹249 रुपीज़ में मेरी पूरी यूट्यूब करियर की आ, मेरी जो नॉलेज है आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये मैं बस सपोर्ट के लिए, अगर आप चाहते हो तो आप इसको बाय कर लीजिएगा, उसके बदले मैं आपको लाइक सौ हज़ार गुना ज़्यादा रिटर्न ये सब कुछ दे रहा हूँ, ठीक है। ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। ऑल राइट, अब हम स्टार्ट करते हैं। तो क्या करना है सबसे पहले देख लीजिए, मैं इसको क्लीन करता हूँ, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो फाइनली अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें हमारा जो एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल करना है। हम React में काम कर रहे हैं एंड आज के टाइम में अब वो क्रिएट React ऐप तो गया, हमें क्या चाहिए वीट। तो वीट में कैसे काम करते हैं मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना। सबसे पहले तो मेक श्योर कि आप जिस पर्टिकुलर फोल्डर में काम करना चाह रहे हो उसके अंदर आप आ जाओ। नॉर्मल ये बच्चों वाला है, ठीक है। देन एन पी एम, एक सेकेंड, आप इस स्मॉल में लिखो N P M create Vite at the rate and then latest, ये आपको लिखना है। तो आपको आपका प्रोजेक्ट का नाम बोलेगा, तो मैं बोल देता हूँ underscore full underscore stack underscore Axios. It doesn't matter आप कुछ भी नाम दो, बट मुझे याद रहेगा कि React full stack with Axios मतलब ये था। मैं मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ React, you know down arrow करके, and by using a JavaScript and this is it. तो बहुत क्लियरली देख सकते हो कि अब यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ फिर से, ठीक है, ओवर here. तो इन्होंने बोला कि वंस जब आप एक करते हो तो आपको पहले उस चेंज डायरेक्टरी बेसिकली उस फोल्डर के अंदर आना है, फिर आपको जितने भी पैकेजेस है डिपेंडेंसीज उनको इंस्टॉल करना है एंड देन आपको रन करना है, ठीक है। तो ठीक है, C D and then tab press करूँगा, उसके अंदर गया।
अब N P M and then install इन्होंने बोला तो वो मैं कर रहा हूँ। लेकिन साथ ही साथ एक चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा कि हम ऑब्वियसली Axios में काम कर रहे हैं तो हमें Axios भी लगेगा, ठीक है। तो एन पी एम Axios लिखिए, यहाँ पे आइए एंड यहाँ पे कुछ आपका इस तरीके से हो जाएगा। एंड बाय the way अगर आपको Axios के बारे में जानना हो देन कल ही के दिन मैंने एक वीडियो बनाया था learn Axios in React in twenty minutes. तो इस वीडियो को एक बार आप जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर ये देख लिया तो आज का वीडियो ऑलमोस्ट आपका डन है फिर, ठीक है, क्योंकि काइंड ऑफ यही आने वाला है, ठीक है। तो इस पर मैं चलता हूँ, ये देखो N P M install Axios copy करता हूँ एंड uh, एक बार क्लियर करके अब मैं वापस इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ क्योंकि हमें ये भी चाहिए। सो वंस देखो ये मेरा इंस्टॉल हो गया, ठीक है, N P M run and then dev, ठीक है। तो आ, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑलवेज ये रहता है कि जब भी हम वीडियो बनाएं आपको पैकेज डॉट जेसन फाइल दिखाए, ताकि अगर आप लेट से पाँच साल बाद देख रहे हो तब तो गाइस कुछ बोल नहीं सकते पाँच साल बाद तो, बट हाँ एटलीस्ट अभी मैं इतना गारंटी दे सकता हूँ कि ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप देख लीजिए ये जो वर्जन आपको ये दिखाई दे रहा है ना, तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप मेरे यहाँ पे आते हो, ठीक है, एंड इस जगह पे ये जो सेकेंड वीडियो आपको दिख रहा है गाइस, सेकेंड वीडियो में क्या बोला है, इंस्टॉल करना React वर्जन 19। तो क्योंकि अभी हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं, अभी मैं अगर करूँगा तो वर्जन 18 ही होगा क्योंकि 19 अभी तक आया नहीं है। लेकिन आठ से बेसिकली जो रिलीज कैंडिडेट स्टेट स्टेज है उस पर हमारा वर्जन 19 आ चुका है। तो मैंने वर्जन 19 इंस्टॉल करके आपको बताया। तरीका यही है, बस आपको आर सी आर सी लिख के कर देना है, बट वो मैं अभी नहीं करूँगा। फिलहाल हमारे लिए ये जो CRUD Operations इसको देखना इंपॉर्टेंट है यूजिंग Axios, बट इसको आप जरूर देख के वर्जन 19 में कन्वर्ट कर लेना एंड then आप वो स्टार्ट कर सकते हो, कोई डिफरेंट नहीं। बट ये आप देख सकते हो Axios React and then our React DOM, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करो, this is it, all right. तो सबसे पहले सोर्स पे चलते हैं, we have this app dot J S X, इसको मारो गोली जल्दी से यहाँ पे। So let's go with const, we have a app, let's go with return h1 uh, hello React CRUD operation, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ। ऑब्वियसली गाइस आपको इसको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, export default and here we have our app. Control S save कर रहा हूँ एंड ये ऑलरेडी 5174 पे रन कर रहा है। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे चलते हैं, वो हो जाएगा हमारा सेवन फोर क्योंकि सेवन थ्री में तो हमारा प्रोजेक्ट रन कर रहा है जो हमें बनाना है। तो hello React CRUD operation, alright perfect. मैं यहाँ पे चलता हूँ, इंडेक्स डॉट सी एस एस इसको मारो गोली, ऐप डॉट सी एस एक्स इसको भी मारो गोली, ये हमें नहीं चाहिए फालतू के सब, ठीक है। इसको हटाया, इसको हटाया एंड या दिस इज इट. तो अब अगर मैं चलता हूँ तो hello React CRUD operation perfect, ठीक है। सो हमारा इतना काम हो गया। अब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एकदम ध्यान से सुनिएगा, आपको ये मिस नहीं करना है, ठीक है। मैं यहाँ पे आता हूँ, अभी आपका जो सोर्स फोल्डर है, अब हमें यहाँ पे Axios की मदद से डेटा को गेट करना है, ठीक है। सबसे पहला तो यही है, डेटा को गेट कर लूँ एटलीस्ट। तो सोर्स फोल्डर पे हम एक न्यू फोल्डर क्रिएट करेंगे। कन्वेंशन ये बोलता है कि इधर जब भी आप API के साथ खेल रहे हो तो आप या तो सर्विसेज फोल्डर बनाओ, या तो यूटिल्स वाले फोल्डर बनाओ, या तो API वाला फोल्डर बनाओ।
तो आप सर्विसेज भी बना सकते हो। कल के वीडियो में मैंने सर्विसेज बनाया था, बट आज मैं API बना रहा हूँ एंड मैंने छोड़ दी। अब इस फोल्डर के अंदर मैं एक न्यू फाइल क्रिएट कर रहा हूँ एंड मैं नाम रख दूंगा इसका इस तरीके से post A P I dot J S X. आप ऑथ API सुना होगा आपने, है ना, बहुत सारे अलग अलग है, बट मैंने पोस्ट API कर दी इस तरीके से। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जब भी आप Axios के साथ काम करें, we need to create an instance of our Axios. तो हम कैसे इंस्टेंस क्रिएट कर सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। So guys we need to write Axios dot we have this create method, ठीक है। अब ऑटोमेटिक सजेशन तो आना चाहिए था, बट मुझे आया नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब भी आप Axios के साथ काम करते हो, सो मेक श्योर कि ये जो Axios है, you need to import from your Axios, this is it. So all right, तो ये जो इंस्टेंस अब हम क्रिएट कर रहे हैं उसका एक नाम हमें देना है, कोई ना कोई एक वेरिएबल में तो हमें उस इंस्टेंस को स्टोर करना पड़ेगा, तो उसका नाम मैं दे देता हूँ API। मोस्टली हम API ही देते हैं एंड एक कॉन्स्ट हो गया, चलो ठीक है। अब ये जो क्रिएट मेथड है इसके अंदर हमें एक ऑब्जेक्ट पास करना रहता है, उस ऑब्जेक्ट के अंदर हमें एक प्रॉपर्टी डिफाइन करनी पड़ती है जिसका नाम है बेस यूआरएल। एंड ये जो हमारा बेस यूआरएल है इसकी हमें एक वैल्यू देनी है and that is your actual API, जिस जहां से आप डेटा को गेट करना चाह रहे हो, ठीक है। तो हमारे केस में बहुत सारे डेटा मैंने सोचा गाइस, you know, but मुझे लगा कि फिलहाल आप लोगों के लिए यही सिंपल सा एक मैं बना के रख देता हूँ। So here we have a post, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से मैं यहाँ पे आके इसको मैं कर देता हूँ, आ, आ, मैंने पेस्ट कर दी। So this is our property, this is our value. अब बेस यूआरएल, बेस मतलब ऑलवेज क्या होता है कि एक ऐसा बेस जो ऑलवेज सेम रहेगा। जैसे आप घर बनाते हो तो आपका घर का बेस बनता है, उसके ऊपर आप जितना माला उठाना उठाओ, जो चीज़ें रखना रखो। तो उसी तरीके से ये टाइपिको डॉट कॉम ये आपका बेस है एंड ये जो पोस्ट है ये आपको यहाँ पे इस तरीके से नहीं लगेगा। तो मैंने बस इतना क्रिएट करके छोड़ दी। सो नाउ आपका इंस्टेंस बन के रेडी है। अब हमें क्या करना होता है, अब हमें फंक्शंस क्रिएट करने पड़ते हैं। उस फंक्शन में हमें कौन सा मेथड हमें यूज़ करना है वो डिफाइन करना पड़ता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल गेट मेथड, ठीक है, गेट मेथड मतलब हमें डेटा को गेट करना है। अब कैसे करेंगे देखो, so it's a const and मैं पहले एक्सपोर्ट कर दे रहा हूँ इसको, एक्सपोर्ट कॉन्स्ट गेट पोस्ट कर देता हूँ equal to basically fat arrow function, बाकी कुछ नहीं है। एंड यहाँ पे रिटर्न, अब देखो ये जो आपका इंस्टेंस है API, समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ। तो बेसिकली ये जो आपको दिख रहा है ये जो API है और ये जो API है दोनों सेम है। ये मैं अब इंस्टेंस यूज़ कर रहा हूँ। अब इस इंस्टेंस के पास बहुत सारे मेथड्स आ चुका है, जिसमें से एक है आपका ये देखो ऑटोमेटिक आ गया गेट मेथड। एंड यहाँ पे अब आपको वो आ, उसका जो रूट है या जो पाथ है वो डिफाइन करना है कि ये तो चलो बेस हो गया, उसके बाद क्या, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे वापस आते हैं, मैं बैक चलता हूँ, ध्यान से देखना।
रूट्स है यहाँ पे इतने सारे, जिसमें से अगर आपको गेट करना हो तो फॉरवर्ड स्लैश पोस्ट आपको लिखना पड़ेगा, आपका जो भी है, and then forward slash post, तो आपको डेटा आ जाएगा। अगर आपको डेटा को ऐड करवाना है तो वी हैव दिस पोस्ट, अगर अपडेट करवाना है तो वी हैव दिस पुट, अगर डिलीट करना है तो ये। तो ये एक आगे जाके मैं आपको एक तरीका बताऊंगा कि ये क्यों यहाँ पे forward slash one forward slash one है, यहाँ पे गेट के टाइम ये ऐसा क्यों है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बट फिलहाल अभी आप इतना समझो कि बेस यूआरएल में अगर मैं फॉरवर्ड स्लैश पोस्ट डाल दूंगा एंड एंटर हिट करूंगा तो मुझे डेटा आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ये देखो, ध्यान से देखना, इसको मैं I guess और फर्दर जूम आप लोगों के लिए कर सकता हूँ। परफेक्ट, ये देखिए ये मेरा बेस है, राइट। फिलहाल ये तो मेरा बेस है एंड फॉरवर्ड स्लैश ये जो पोस्ट आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश पोस्ट, यहाँ पे देखिए forward slash and then post, तो ये अब मुझे वहाँ पे ऐड करना है क्योंकि ये मेरा क्या है, रूट है ना, तो फॉरवर्ड स्लैश पोस्ट, ठीक है। एंड कंफ्यूज मत हो जाना, ये एच टी टी पी मेथड नहीं है, ये जस्ट इन्होंने दिया है यहाँ पे कि आपको ये पोस्ट इसको कॉल करना पड़ेगा, ये आपका बेस, उसके बाद फॉरवर्ड स्लैश पोस्ट, ठीक है। एंड जब भी आप इस फंक्शन को आप कॉल करोगे कहीं पे भी, वो क्या करेगा, बेस यूआरएल तो आपका ये है ही, फॉरवर्ड स्लैश ऐड जो है एट द एंड में अपेंड कर देगा। एंड अब आपको बस इस फंक्शन को कॉपी करना है। मैं चलता हूँ मेरे app dot J S X file पे, ठीक है, इसको हटा रहा हूँ। एंड यहाँ पे आ, एक काम करता हूँ मैं इस जगह पे कंसोल डॉट लॉग एंड ये जो डेटा है फंक्शन बेसिकली, इसको पहले तो देखो मैंने इंपोर्ट कर ली हमारा API यहाँ से, एंड मैंने इस फंक्शन को कॉल की। लेट्स सी व्हाट हैपेंड, क्या होता है अगर मैं इस फंक्शन को कॉल करता हूँ। मैं इंस्पेक्ट कर रहा हूँ, कंसोल पे चल रहा हूँ, ओ my god see I am getting a promise, मुझे एक प्रॉमिस मिल रहा है। मुझे क्या मिल रहा है यहाँ पे, मुझे एक प्रॉमिस मिल रहा है, आप देख सकते हो भैया I am getting a promise and जो कि फुलफिल्ड भी हो चुका है, ठीक है। सो अब हमें क्या करना होगा, देखो कभी भी अगर आप React में काम करो डायरेक्टली आप गेट डेटा को गेट नहीं कर सकते। उसके लिए what we need to do, we need to use the use effect, ठीक है। एंड गाइस ये सब मैं अपने React वर्जन 19 सीरीज में अपडेट कर चुका हूँ, तो प्लीज़ मेक श्योर उसको अच्छे से देखिए। यूज इफेक्ट में मैं गेट पोस्ट डेटा करके मैंने एक फंक्शन कॉल की, ठीक है। मैंने एक फंक्शन यहाँ पे मैं कॉल कर रहा हूँ एंड वो जो मेरा फंक्शन है मैं यहाँ पे डिफाइन करूँगा, सिंपल है ना। एंड ये आप इस तरीके से नहीं कर सकते। एंड जब भी आप गाइस you know Axios के साथ खेलते हो या कोई भी API का डेटा चाहते हो, वी ऑल नो कि वो हमें प्रॉमिस रिटर्न करता है। सो इधर you can go with dot then dot catch वाला मेथड, और एल्स उससे भी बेटर है आपका एसिंक अवेट। तो एसिंक अवेट के लिए आपको आपके फंक्शन को एसिंक बनाना पड़ता है। कॉन्स्ट रेस्पॉन्स, ये जो वेरिएबल है इस पर मैं अपना जो डेटा है जो मेरे API से मुझे मिल रहा है वो स्टोर करना चाहता हूँ। सो गेट पोस्ट मैंने यहाँ पे कॉल कर दी अब इसका जो भी डेटा आ रहा होगा मैं उसके लिए वेट आई मीन वेट करूँगा। तो we need to write the await and अब अगर मैं कंसोल डॉट लॉग एंड ये जो रेस्पॉन्स है पास कर दूँ, तब मैं इसको हटा रहा हूँ, इसकी कोई मुझे नीड नहीं है, दिस इज इट. तो मैंने ज़्यादा कुछ नहीं की, बस ये जो मेरा यूज इफेक्ट है मुझे ऊपर इसको ऐड करना पड़ेगा। हाँ by the way guys, so it's a import, we have a use effect from our React, this is it, ठीक है। सो बस इतना ही करना था। ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। We need to create an instance and then आपको गाइस अब आपका एक एक फंक्शन क्रिएट करते जाना। एंड ये जो फंक्शन क्रिएट की मैंने गेट मेथड यूज़ की है डेटा को रीड करने के लिए, एंड मैंने जस्ट उस फंक्शन को कॉल किया गेट पोस्ट, यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड बस मैंने प्रॉमिस यूज़ कर दी, डेटा आप जो भी मुझे मिलेगा यहाँ पे मिलेगा। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको एक बार मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस सी, ये देखिए मुझे मेरा डेटा आ गया, मुझे मेरा डेटा आ गया यहाँ पे। अब कोई मुझे प्रॉब्लम नहीं। कितनी ईजीली Axios में अब आप देख सकते हो कि हम डेटा को गेट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे एक ब्यूटी आपने ये देखा होगा, अगर आप फेच यूज़ करते तो इतनी जल्दी आपको डेटा नहीं मिलता, आपको फर्दर रेस्पॉन्स डॉट जेसन करना पड़ता एंड उसको कुछ तो भी आप कौन से डेटा करते इस तरीके से, राइट। तो ब्यूटी ये है Axios में कि अब आपका ये जो जेसन ट्रांसफॉर्मेशन वाला जो पोर्ट्स पार्ट है ये ऑटोमेटिक करके हमें वो दे रहा है, आपको उसकी करने की नीड ही नहीं। देखो ना यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट आपको डेटा मिल रहा है, ये देखो डेटा बाय डिफ़ॉल्ट आपको वो दे रहा है, ये देखो यहाँ पे। तो अब मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं अगर सिर्फ रेस्पॉन्स डॉट डेटा जो वो मुझे मिल रहा है तो मैं अगर सिर्फ इतना भी कर दूंगा तो ये देखो मुझे पूरा डेटा आ गया। आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि मुझे पूरा डेटा आ गया बिना जेसन में कन्वर्ट करे। So this is the power of your Axios. And और भी बहुत सारे हैं एंड पावर एकदम अच्छे से समझने के लिए पूरा डिटेल में Axios को, तो आई हाईली रिकमेंड इस वीडियो को एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। इसलिए मैंने कल ही डाला था, आप एक बार देख लीजिए, मज़ा आ जाएगा। थोड़ा बहुत कंपेरिजन करके बताया मैंने, ठीक है। बाकी आज हमें तो CRUD Operations देखना था, बट आज गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही। कल के वीडियो में मैं अब आपको ये बताऊंगा इस डेटा के साथ आप कैसे खेल सकते हो, कैसे आप इतना जो ऑसम लुक है वो क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद हमें गाइस, अ, पोस्ट करना है, अपडेट देखना है, डिलीट देखना है, इसको और बेटर करना है, तो बहुत सारी चीज़ें बाकी। लेकिन इत, आज इतना वीडियो से आपको बहुत कुछ आइडिया तो आ ही गया होगा। अच्छा हाँ यार, अब एंड मुझे बताना आप में से कितनों ने इस तरीके से आप, आप काम किया था पहले, ठीक है। Let me know in the comment section. यार दिस इज इट गाइस, आज इस वीडियो के लिए इतना ही गाइस। इस वीडियो का लाइक टारगेट हम रखते हैं सिर्फ 1000 लाइक्स एंड I know ये आप कर सकते हो। कमेंट करके बताइए गाइस आपको कैसा लगा, या किसी को कुछ समझ नहीं आया तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। And now our next target is 7 lakh subscriber. आप देख सकते हो हम बहुत करीब है, बहुत जल्द हमें लाइक वो मिलने वाला है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड, uh, मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.